दोस्तों सलक पर चलना और घूमना किसे नहीं अच्छा लगता है लेकिन आज हम आपके लिए दुनिया की 5 हमसे खतरनाग सड़के लेकर आए हैं जिन पर चलना मौनो मौत को दावत देना जैसा ही लगता है हवाई में काफी खुबसूरत जगाएं मौजूद हैं जो इसकी खुबसूरती में चार चान लगा देती हैं लेकिन वहीं कुछ ऐसी सड़के भी हैं जिन पर से गुजरना काफी जोखिम बारा काम होता है जिसके एक तरफ उंची उंची पहाडिया तो वहीं दूसरी तरफ गैरा समुदर जहां की गई एक भी गलती आपको समुदर में डुबा सकती है फिर भी दिलेर तो दिलेर ही होते हैं जो इस लग से समुदर के खुबसूरण नजारे को देखने के लिए दूर दूर से आते नमबर टू दा अट्लांटिक रोड यह सड़क देखने में जितनी ही सांदा लगती है उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक भी है यहां हर कदम पे मौत इंतिजार करती रहती है क्योंकि समुद्र की उची-उची लहरे हमेशा यहां से गुजरने वालों की गाड़ियों से टकरा ज पड़ती है नमर थिरी पटियोल रोड चीन यह सड़क देखने में काफी खूपसूर लगती है मानों किसी ने कागट पर चित्रकारी की हो पर वो कहते हैं ना जो चीद देखने में जितनी कूपसूर लगती हो उतनी ही खतरनाक होती है यह सड़क भी ठीक वैसी है क्योंकि यह सड़क अपने घुमादर मोड की वजह से काफी कतरनाक है जहां की गई एक भी गलती अपकी जान ले सकती है तो कि इस सड़क के टेड़े मेड़े होने की वजह से कई बार ड्राइवर अपना बैलन्स खो देते हैं और वह सिदे खाई में जागिटते हैं इस सड़क पर वही लोग गाड़ी चला सकते हैं जिनमें काफी हिम्मत हो नमबर फूर मैं इसके को फीडा लही दे दोस्तों यह सड़क काफी बदनाम है क्योंकि इस सड़क के किनारे रहने वाले लोग यहां के माफिया हैं इस सड़क से गुजरने वाले याथ्रियों को वह अखेला अगर आप कभी भी इस सलक पर जाये तो इन लुटूरे सो काफी सहतर करें नमबर फाइव यहाँ पर कई लोग साइकलिस्ट एडवांचर का मज़ा लेने के लिए आते हैं जिसकी कीमत उन्हें अपने जान दे कर चुकाने पड़ती है यहाँ खतरनाक सलक नेपाल में मौजूद है जो एक नदी के किनारे काफी उचाई पर इस्तित है जिसकी एक तरफ उची-उची पहाड़ियां तो वहीं दूसरी तरफ गहरी खाई इसे और भी खतरनाक बना देती है यहाँ से गुजरते हुए हर साल लगभग 50 से ज़्यादा लोगों की मौत खाई में गिरने की वज़ास से हो जाती है क्योंकि यहाँ आसपास हस्पिटर ना होने की वज़ास से गाया लोग सही समय पर हस्पिटर नहीं पहुँच पाते जिसके वज़ास से उन्हें अपने जान से हाथ दोना पड़ता है दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें क्योंड बाक्स में जोरू बताएं और चैनल पर नया है तो चैनल को सस्क्रेब के लिजी